नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। आप सभी का स्वागत है hindidevtuts पर। और आज हम बात करने वाले हैं ऑफलाइन सर्वर के बारे में। अगर आप पीएचपी सीख रहे हैं, वेबसाइट डेवलपमेंट सीख रहे हैं, तो आपको एक ऑफलाइन सर्वर चाहिए होता है। और जो मैक्सिमम लोग होते हैं, जो मैक्सिमम डेवलपर या फिर आप यूट्यूब वीडियो देखेंगे तो आपको मैक्सिमम जो है xampp server के बारे में बताया जाता है या फिर आपको wamp server के बारे में बताया जाता है। लेकिन ये दोनों सर्वर में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि काफ़ी लोगों को xampp server में बहुत प्रॉब्लम आता है। किसी की अपाचे रन नहीं होती तो किसी की पीएचपी रन नहीं होती और आपको बार बार मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। उसी तरह wamp server में भी बहुत सारा एरर आता है, जिसके वजह से आप अपना डेवलपमेंट के काम या फिर पढ़ाई जो है वो रुक जाती है और आप उसका जो सॉल्व है उसे गूगल करते रहते हैं और कई सारे गूगल करने के बाद भी उसका आंसर जो है वो सॉल्व नहीं हो पाता है। इसी को नज़र रखते हुए आज मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा wamp server या xampp server, ये दोनों के पांच ऐसे Alternetive server जिसका इस्तेमाल करके आप बड़ी आसानी से अपना प्रोग्रामिंग सीख सकते हैं, पीएचपी सीख सकते हैं, या फिर अगर आप कोई प्रोजेक्ट कर रहे हैं, अगर आप कोई डेवलपर हैं, कोई प्रोजेक्ट कर रहे हैं, तो अपना प्रोजेक्ट को कम्प्लीटली पूरा कर सकते हैं और आपको ये दोनों का टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए इस लिस्ट को शुरू करते हैं। और ये कोई टॉप फाइव नहीं है, आपको जो अच्छा लगेगा वो आप लोग यूज कर सकते हैं और मुझे जो पसंद है, जो मैं यूज करता हूँ, मैं आपको वो बताऊँगा। तो आज हम लोग xampp या wamp server को काउंट नहीं करेंगे और मैं आपको पांच एक्स्ट्रा सर्वर के बारे में बताऊंगा, ऑफलाइन सर्वर, जिसकी मदद से आप अपना web development की एनवायरनमेंट बना सकते हैं अपने लैपटॉप या पीसी में। तो सबसे पहला जो सर्वर है उसका नाम मैं आपको बताना चाहूँगा यूएसबी वेब सर्वर। अब इसकी वर्जन एट चल रही है और जो भी लिस्ट मैं आपको बता रहा हूँ इसकी जो वेबसाइट की लिंक है वो आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो ये एक बहुत ही अड़ी तो ये एक बहुत ही बढ़िया सर्वर है जिसकी मदद से आप अपना पीएचपी के डेवलपमेंट या फिर आप अपनी पढ़ाई या फिर अपना प्रोजेक्ट का डेवलपमेंट का काम कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेगा अपाचे सर्वर, साथ ही साथ माई और पीएचपी भी आपको मिलेगा और साथ ही साथ पीएचपी माई एडमिन मिलेगी ताकि आप अपने डाटाबेस को भी हैंडल कर सके। और देखिए, इसे ज़्यादा इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो अपना सर्वर को अपने पेन ड्राइव में भी लेके किसी और के पास कहीं और भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब ये आपका चलता फिरता सर्वर और ये बहुत ही अच्छा Alternetive है और बहुत लाइट वेट है xampp server का या wamp server का। ठीक है, वो दोनों बहुत अच्छे हैं, लेकिन क्या है कि कई बार वो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, तो तब आप इन सब सर्वर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये रहा यूएसबी वेब सर्वर। अब आगे बढ़ते हैं और एक सर्वर के बारे में आपको बताता हूँ, उसका नाम है सिक्योर wamp server. ठीक है, ये नॉर्मल wamp server है, लेकिन और एक आता है जिसका नाम है सिक्योर wamp server. ये भी बहुत अच्छा है और इसमें इतना ज़्यादा एरर दिखाई नहीं देता है।
और इसको भी आप लोग यूज कर सकते हैं पीएचपी एप्लीकेशन बनाने के लिए, पीएचपी सीखने के लिए, प्रोग्रामिंग सीखने के लिए, ठीक है। कोई भी वेबसाइट डेवलपमेंट का काम रिलेटेड टू अपाचे, पीएचपी और माईएसक्यूएल आप इसमें कर सकते हैं। ये Alternetive है xampp सर्वर का और wamp server का, तो इसका नाम है सिक्योर wamp server. और आज मैं आपको बस ऐसे ही नाम बता रहा हूँ, थोड़ा-थोड़ा फीचर्स बता रहा हूँ, लेकिन आगे चल के मैं इन सब का यूज भी आपको बताऊंगा, ताकि अगर आपका wamp server या xampp सर्वर लटक जाता है तो आप इन सर्वर का यूज कर सकते हैं। तब तक आप चाहें तो इसे डाउनलोड करके आप इसका टेस्टिंग कर सकते हैं। जिनको भी प्रॉब्लम है xampp में, wamp में, वो इन सब का इस्तेमाल कर सकेंगे। ये दोनों बहुत ही बेसिक है और लाइट वेट है और बहुत ईजी टू यूज है। अब हम आगे बढ़ते हैं, थोड़ा इससे ज़्यादा अच्छा वाला देखते हैं। ये है easy P H P dev server, ठीक है। अब इसके नाम ऐसे अजीब क्यों है मुझे नहीं पता। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं develop with dev server and host with web server. आपको यहाँ पे सारा चीज़ मिलेगा। आपको पीएचपी मिलेगी, अपाचे मिलेगी, माईएसक्यूएल मिलेगी, एनजिनेक्स सर्वर मिलेगी, पीएचपी माई एडमिन मिलेगी, ठीक है। यहाँ पे दो दो सर्वर है। देखिए अपाचे भी मिल रहा है अगर आप अपाचे के साथ पीएचपी चलाना चाहते हैं, या फिर आप एनजिनेक्स के साथ में अगर पीएचपी चलाना चाहते हैं, तो दो ऑप्शन मिलेगी। इसलिए ये वाला जो है मुझे ज़्यादा पसंद है, ठीक है। इसके दो वर्जन आते हैं, ये रहा आपका डेव सर्वर, ठीक है, और ये रहा आपका वेब सर्वर। यहाँ पे आप होस्ट भी कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा Alternetive है xampp सर्वर का और wamp server का। तो हमने आपको तीन बताया, अब मैं आपको और एक बताता हूँ। चौथे नंबर पे जो है उसका नाम है डब्ल्यू पी एन एक्स एम। अब ऐसे ऐसे नाम क्यों इन्होंने रखा है मुझे भगवान जाने, और इसमें एन उल्टा है। और इसकी भी जो वेबसाइट की लिंक है वो मैं आपको नीचे दे दूंगा। ये भी बहुत ही ईजी टू यूज सर्वर है। इसमें आप देख सकते हैं आपको एनजिनेक्स मिलता है, पीएचपी मिलता है, मारिया डीबी मिलता है, और यहाँ पे एक्चुअल में अपाचे नहीं है। तो अगर आप अपाचे के साथ डेवलपमेंट करना चाहते हैं पीएचपी का, तो हो सकता है ये आपका काम में ना आए, लेकिन ये बाकी तीनों आपके काम में आएंगे। एक दो तीन जो मैंने आपको बताए हैं। तो ये चौथा वाला है, ये खास करके एनजिनेक्स के लिए है। अगर आपकी वीपीएस है और या फिर आपका जो जहाँ पे आप होस्टिंग किए हैं वहाँ पे अगर एनजिनेक्स है, क्योंकि देखिए अपाचे सर्वर से ज़्यादा स्पीड जो है वो एनजिनेक्स में चलता है। तो अभी जो है लोग अपाचे से हट के एनजिनेक्स तरफ जा रहे हैं। अपनी अपनी मर्जी है, अपनी अपनी चॉइस है, अपनी अपनी बजट है, ओके। और इन सबसे जो मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है और जो मैं मैक्सिमम यूज करता हूँ उसका नाम है आर्म्स सर्वर, ठीक है। यहाँ पे आप इसकी डेमो भी देख सकते हैं, आप इसे लिनक्स में भी यूज कर सकते हैं। और याद रखें कि एक अच्छे पीएचपी डेवलपर के लिए लिनक्स का जो एनवायरनमेंट होता है वो उसके लिए बेस्ट होता है, क्योंकि हमारे सर्वर में भी लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम ही रहता है। हम लोग लिनक्स होस्टिंग ही खरीदते हैं। अब इसे कुछ लोग लाइनक्स भी कहते हैं, तो ये आपके ऊपर है कि आप लिनक्स बोलते हैं या लाइनक्स बोलते हैं, ओके। इसको आप विंडोज़ में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर आपके पास लिनक्स है तो उसमें भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसकी फीचर्स बहुत ही गजब है। आप इसके मदद से वर्डप्रेस जो है, हम लोग नॉर्मल जब हम लोग xampp इस्तेमाल करते हैं, wamp इस्तेमाल करते हैं, तो उस टाइम हमें डाउनलोड करनी पड़ती है, लेकिन यहाँ पे आपको वर्डप्रेस से लेके बहुत सारे पीएचपी के ओपन सोर्स स्क्रिप्ट आपको मिलेंगे। यहाँ पे अगर मैं आपको लिस्ट दिखाऊं, यहाँ पे दिखा नहीं रहा है, करीब मान के चलिए कि आपको 300 स्क्रिप्ट फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेंगे। मतलब अगर आप ये सर्वर इंस्टॉल करते हैं आपके पीसी में तो 300 प्रकार के पीएचपी वेबसाइट आप ऐसे ही बना लेंगे बिना किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के। और अगर आप पीएचपी सीख जाएंगे तो और बेहतर आप साइट वगैरह, एप्लीकेशन वगैरह डेवलप कर सकते हैं। तो मेरा रिकमेंड रहेगा कि अगर आपका xampp या wamp server ये दोनों अगर नहीं चल रहा है तो आप इसका इस्तेमाल करें। इसका नाम है xampp server. अब देखिए ये ऑफिशियली इसको क्या बोलते हैं, किसी ने तो कहीं बोल के सुनाया नहीं, तो मेरे हिसाब से मैं बोल रहा हूँ कि xampp server. अब ये AMPPS, वैसे xampp को आज तक क्या बोलते हैं लोगों को पता नहीं है, ठीक है। ये नॉर्मल कोई xampp बोलता है, कोई xampp बोलता है, वो उनकी मर्जी, या फिर आप सिंगल भी पढ़ सकते हैं XAMPP, जैसा आपका मर्जी है। और इन सभी के लिंक, ठीक है, आपको xampp का लिंक तो पता ही है अपाचे फ्रेंड्स, मैं ये दे दूंगा, और wamp server की भी लिंक दे दूंगा। और बाकी जो पांच alternetive आज मैंने आपको बताए लोकल सर्वर का, वो भी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये जो वीडियो है इससे आपको मदद मिलेगी कि जिसका भी प्रॉब्लम हो रहा है, किसका xampp server नहीं चल रहा है, किसका wamp server नहीं चल रहा है, तो ये जो प्रॉब्लम हो रहा है ये सॉल्व हो जाएगा। और ये वीडियो से आपको मदद मिलती है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, और अगर आप नए हैं चैनल पे तो हमारे वीडियो को subscribe करें, और वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और इस वीडियो को समाप्त करने से पहले मैं एक छोटी सी बात आप लोगों को बताना चाहूँगा कि बहुत सारी कंप्लेन आ रही है व्हाट्सअप सपोर्ट के बारे में कि व्हाट्सअप में हम लोग मैसेज करते हैं और हमें रिप्लाई नहीं मिलता है। तो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि मेरे भाई लोग, मेरे जितने भी प्यारे सब्सक्राइबर भाई हैं, स्टूडेंट हैं, सबको मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ कि पहले बहुत कम व्हाट्सअप मैसेज आती थी तो मैं सबको रिप्लाई कर पाता था। आजकल बहुत ज़्यादा व्हाट्सअप मैसेज आने की वजह से हम रिप्लाई नहीं कर पाते। तो इसका एक सोल्यूशन हम लोग निकालेंगे। तब तक आप लोग मेरे साथ फेसबुक में आके मेरे से ज्वाइन कर सकते हैं। फेसबुक में देखिए मैं सभी को आंसर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी मुझे जो कुछ पूछ रहा है, कितने लोगों को मैंने यहाँ पे आंसर किया है। तो आप आके मेरे साथ फेसबुक में फ्रेंडशिप कर सकते हैं। और इस वीडियो के नीचे मेरा फेसबुक का प्रोफाइल पेज भी है, आप देख सकते हैं ये मेरा है एडवर्ड जैन, मेरा फोटो भी लगा है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होगी कि फेक है तो, तो यहाँ पे आप आके देख सकते हैं और आके आप मेरे से बातचीत कर सकते हैं। और हमारा जो पेज है hindidevtuts, ये रहा हमारा पेज, उसको भी आप लोग लाइक कर सकते हैं, हमसे कम, मतलब कनेक्टेड रह सकते हैं। तो इस तरह से हमारे से जुड़े रहें और हम लोग एक छोटा सा कम्युनिटी बनाने की कोशिश करेंगे जहां हम सब एक साथ आ सके। व्हाट्सएप का जो ग्रुप है उसमें ढाई सौ लोग आते हैं, लेकिन अभी हम लोग का जो फैमिली है वो अभी चालीस हज़ार आसपास के पहुंचने वाली है, तो इतना जगह ढाई सौ लोगों में नहीं होगा। तो हम कोशिश कर रहे हैं, जैसे टेलीग्राम का एक बहुत अच्छा ऑप्शन है जहाँ पे हम लोग चैनल बना सकते हैं और जितने लोग हैं एक साथ वहाँ पे जुड़ के आप अपडेट रह सकते हैं। तो एक चैनल हम लोग टेलीग्राम का ज़रूर बनाएंगे, अगर आप लोग यूज़ नहीं करते हैं तो इस्तेमाल करिए, टेलीग्राम बहुत अच्छा एप्लीकेशन है। और साथ ही साथ एक ग्रुप बनाएंगे टेलीग्राम में जहाँ पे हम लोग दस हज़ार लोग एक साथ जुड़ सकते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि दस हज़ार जितने ज़्यादा, हमारे तो बहुत कम फैन फॉलोइंग है, दो चार लोग ही फॉलो करते हैं, तो दस हज़ार तो काफ़ी हो गया। और बाकी फेसबुक में आइए, फेसबुक बहुत बड़ा साइट है और इसमें हम लोग कितने भी लोग आके यहाँ पे एक साथ हम लोग बातचीत कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं।
तो अगर मैं किसी को रिप्लाई नहीं कर पाया हूँ तो मैं अपने तरफ से बहुत बहुत सॉरी बोलता हूँ कि भाई लोग बहुत सारे मैसेज आते हैं तो मेरी तरफ से मैं नहीं कर पाता रिप्लाई, तो उसके लिए गुस्सा ना करें, ठीक है। आप लोग फेसबुक में आएँ, मुझे मैसेज करें और जहाँ तक हो सकेगा मैं आप लोगों को ज़रूर रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। ऐसा नहीं है मैं सबसे बात करना चाहता हूँ। और आगे देखते हैं, अगर अच्छा रहा तो 2018 में आप लोगों को लाइव सेमिनार भी मिलेगी हर स्टेट में, इंडिया के हर स्टेट में जहाँ लोग हमें बुलाएंगे हम जाएंगे और आपके लिए लाइव सेमिनार ऑर्गेनाइज करेंगे। लेकिन अभी तक तो हमें किसी ने बुलाया नहीं, अब क्या करें, कोई बुलाएगा तो जाएंगे, बाकी आपकी मर्जी है। हमारे चैनल को इसी तरह सपोर्ट करते रहें और हमारे चैनल पे आपको वेब डिज़ाइनिंग, डेवलपमेंट और यूट्यूब ट्रेनिंग की वीडियो ही मिलेगी। और कभी-कभी जब मेरा मुंडी घूम जाता है तो कभी-कभी तो मैं एंटरटेनमेंट सेगमेंट की वीडियो बनाता हूँ, जैसे किसी के साथ झगड़ा करना या किसी को धुलाई करना या थोड़ी बहुत मजाक उड़ाना, तो वो सब वीडियो को सीरियस ना लें, ठीक है। वैसे कोई मतलब नहीं होता है हमसे, हम अपने ट्यूटोरियल्स कंटिन्यू रखेंगे, वो हमारा मेन है। और बाकी जो कभी-कभी जब टाइम नहीं होता है, जैसे अभी लगातार तीन दिन से हमारे उड़ीसा में बारिश हो रही है, तो तीन दिन से ठीक से नेट नहीं रहता, कभी इंटरनेट कनेक्शन नहीं है, कभी लाइन नहीं है, तो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैं वीडियो ट्यूटोरियल्स नहीं बना पा रहा था। जैसे ही मेरे पास सारी चीज़ें सब कुछ ठीक हो जाएगी, मैं धीरे-धीरे आपके लिए एटलीस्ट एक आध वीडियो, एक दो दिन में एक वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। और इस मंथ से हमने जुलाई मंथ से आपके लिए हर दिन कुछ ना कुछ वीडियो डाली है, तो हमारा चैनल जो है इम्प्रूव कर रहा है। आप लोग हमारे साथ इसी तरह बने रहें, हम आपके लिए एक से एक अच्छे अच्छे ट्यूटोरियल्स, प्रोग्रामिंग के ट्यूटोरियल्स, web development के ट्यूटोरियल्स आपके लिए लाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग हमें सपोर्ट करेंगे। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा, आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद, टेक केयर।